दोस्तों, यह 21 बातें सुनकर अगर आपकी लाइफ ना बदली तो कहना आप जो बोल रहे हो बहस के लिए, सुनने के लिए अच्छा है, लेकिन प्रैक्टिकल नहीं है। इसके जवाब में हमारा बस इतना कहना है, बिल्कुल प्रैक्टिकल है। तो चलिए शुरू करते हैं। नंबर वन, दोस्तों आपको बता दें कि एक हिरण के जोड़ने की क्षमता लगभग नंबर किलोमीटर प्रति घंटा होती है, जबकि एक बार की सात किलोमीटर प्रति घंटा, लेकिन फिर भी वो बाघ हिरण का शिकार कर लेता है। जानते हो क्यों? हिरण के मन में हमेशा डर रहता है कि वो बाघ से कभी जीत नहीं पाएगा और बार बार पीछे मुड़कर देखता है, उसका ही डर उसकी रफ्तार को कम कर देता है। बाद में रिजल्ट क्या निकलता है, बाघ हिरण का शिकार कर लेता है। दोस्तों, जब तक हमारे मन में एक डर नाम की चीज रहती है तब तक हम आगे बढ़ी नहीं और इससे जिस काम में हम लगे रहते हैं कहीं ना कहीं उस काम से पीछे हट जाते हैं। इसलिए अपने मन से डर नाम की चीज को खत्म कर दीजिए और फुल कॉन्फिडेंस और साहस के साथ अपनी लाइफ को जीना शुरू कर दीजिए। फिर देखना रिजल्ट आपके पक्ष में ही होगा। नंबर टू, दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि सड़कों पर लोग रिक्शा वाले को सीक्रेट कर बुलाते हैं, ये रिक्शा वाले इधर आ। लेकिन क्या आपने कभी हवाई जहाज को सिटी मारकर बुलाते हुए देखा है? लोग दो घंटे पहले जाकर फ्लाइट का वेट करते हैं कहीं फ्लाइट मिस ना हो जाए। जानते हो आप इसके पीछे का कारण? ऐसा इसलिए क्योंकि एक रिक्शा को बनने में एक दिन लगता है, वही एक हवाई जहाज को बनने में एक साल। दोस्तों अगर आपको भी आज कुछ बनने में समय लग रहा है ना तो घबराओ मत, कुछ साल बाद लोग ऐसे ही इंतजार करेंगे आपके समय का। बस एक बात याद रखना, बड़ी चीजें बनने में समय लगता है। नंबर थ्री, दोस्तों गजब की बात बताऊं आपको, हर माँ बाप को सबसे कम भरोसा अपने बच्चों पर होता है। ये हंसने की नहीं दुख की बात है, बुरा मत मानना। माँ बाप को दूसरों के बच्चों पर हो जाएगा, अपने औलाद पर नहीं। अगर कोई बच्चे अपने पापा को जाकर बोल दे कि पापा I want to become IPS officer, तो उधर से जवाब आता है मुझे नहीं लगता तो कर पाएगा, कभी तेरे बड़े बने हैं इप्स ऑफिसर जो तू बनेगा। दोस्तों बच्चों को सबसे ज्यादा हतोत्साहित यानी कि डिस्करेज उनके घर में ही किया जाता है। ये बात हमें याद रखना कि हर बच्चा जीनियस पैदा होता है, लेकिन सबसे पहले उसके सॉफ्टवेयर में छेड़छाड़ उसके घर में ही होती है। दोस्तों मेरी हर एक माँ बाप से बस एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर कोई बच्चा कोई छोटा काम भी कर रहा है तो उसको इसके लिए ज्यादा से ज्यादा प्रोत्साहित करे ताकि वो कल बड़े से बड़ा काम ज्यादा अच्छे से कर पाए। नंबर फोर, किसी भूखे को रोटी खिलाना बहुत पुण्य का काम है, लेकिन दोस्तों उससे भी पुण्य का काम है उसे रोटी कमाने का तरीका सिखाना। दोस्तों अगर आप किसी को रोटी खिलाते हैं तो उसका पेट एक दिन के लिए भरेगा, लेकिन अगर आप किसी को रोटी कमाने का तरीका सिखा द।